हाय एवरीवन, सभी का वार्म वेलकम है Yet Your English Tutor पे। मेरा नाम है अमन बहल। आज की क्लास में जिस Editorial को अपने कवर कर रहे हैं, इसको हमने दो दिन पहले मिस कर दिया था, Growing Epidemic। और ये आर्टिकल लिखा हुआ था शुगर पे, डायबिटीज़ पे, मधुमेह पे। कुछ ऐसा हम इंडियंस कर रहे हैं जिसकी वजह से दुनिया में सबसे ज़्यादा शुगर के पेशेंट्स भारत में हैं। तो क्या रीजंस हैं इसके पीछे, इंटरेस्टिंग वे में इस आर्टिकल में आप देखेंगे। आर्टिकल को शुरू करेंगे विद our quiz. ये कुछ क्वेश्चंस हैं जो इसी आर्टिकल के ऊपर बेस्ड हैं। ग्रामर, वोकैब, comprehension सब कुछ इनमें आ जाएगा। आपको पूरे मन से क्लास को लेना है, हर चीज़ को सीखना है और क्लास के अंत में आपको 10 में से 10 मार्क्स स्कोर करने हैं। सॉल्यूशंस क्विज के क्लास के लास्ट में करवाते हैं। आइए लेक्चर को शुरू करें। ऑलराइट, कह रहा है Growing Epidemic. Epidemic तो आप समझते हैं महामारी, और ग्रोइंग यानी ग्रो करती हुई, बढ़ती हुई। कह रहा है एक बीमारी है, एक महामारी है जो ग्रो कर रही है बहुत तेजी से, भारत में बढ़ रही है। एपिडेमिक और एक दूसरा वर्ड होता है पेंडेमिक, दोनों में एक सिंपल सा फर्क है। किसी एरिया में अगर कोई महामारी फैल जाए छोटे एरिया में तो वो कहलाती है एपिडेमिक, और अगर उस एरिया से बाहर चली जाए, वुहान से बाहर निकल करके पूरी दुनिया में फैल जाए तो बन जाती है पेंडेमिक। जब ये वुहान में था कोविड तब वो एपिडेमिक था। कह रहा जी the centre must take the initiative in resolving the crisis. कह रहा है सेंटर को यानी केंद्र सरकार को, याद रखें जब भी द लग जाए, सी बड़ा हो और सेंटर की स्पेलिंग में आर ई लगा हो, ठीक है, टी ई आर नहीं टी आर ई, तो ये सेंटर का मतलब होता है केंद्र सरकार या गवर्नमेंट ऑफ India. कह रहे गवर्नमेंट ऑफ India को इनिशिएटिव को लेना ही होगा, कदम को उठाना ही होगा, इनिशिएटिव यानी कदम, रिजॉल्व करने में, सोल्यूशन लाने में, हल निकालने में इस क्राइसिस का, इस डायबिटीज़ के तूफान का। हर आदमी को डायबिटीज़ है, दस, दस लोगों को खड़ा कर दो तो चार को डायबिटीज़ निकलेगी भारत में, ठीक है। इसमें मैं बच्चे भी गिन रहा हूँ जो दो साल पाँच साल के बच्चे हैं। अगर सारी आबादी को देखो तो भी चालीस परसेंट लोग जो है डायबिटीज़ से परेशान हैं। तो एक स्टेप जो है सरकार को उठाना चाहिए क्राइसिस को सॉल्व करने के लिए। सेंटर आपका सब्जेक्ट है, मस्ट टेक, मस्ट टेक इसकी वर्ब है, टेक द इनिशिएटिव यानी कदम उठाना, रिजॉल्व करना, सोल्यूशन लाना, सॉल्व करना, एड्रेस करना, किसी चीज़ को संबोधित करना। चलिए अब जल्दी से आगे बढ़े। क्राइसिस में देख लेना I S लगा हुआ है तो ये सिंगुलर है। क्राइसिस, बेसिस, थीसिस, हाइपोथेसिस, याद है ना सारे वर्ड्स। पीछे I S लगे तो सिंगुलर होते हैं, और अगर I S का मैं ई एस बना दूं तो ये प्लूरल हो जाएंगे।
ठीक है, चलो अब इस आर्टिकल की वोकैब पे नज़र डालते हैं। जल्दी से एक लाइक और एक शेयर ड्रॉप करना क्लास पे, ताकि इस क्लास को हम रोज़ इसी मोटिवेशन के साथ ला सकें। स्ट्रक्चर्ड वे में अपने एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए SSC, banking, UPSC, state PSC की तैयारी के लिए ज़रूर से डाउनलोड करें YET Your English Tutor app को। कमेंट सेक्शन में लिंक दिया गया है, आपकी अपनी ऐप है। ऐप पे आप मेरी गाइडेंस के अंदर अपने एग्जाम का पूरा इंग्लिश का सिलेबस कवर कर सकते हैं। आपको ऐप पे मिलेगा राइटिंग का कोर्स, बहुत अफोर्डेबल कोर्स है। इस प्रीमियम कोर्स में आप इंग्लिश में लिखना सीख सकते हैं लगभग 60 घंटों में किसी भी एग्जाम के लिए। 50,000 से ज़्यादा बच्चे इस कोर्स में एनरोल हो चुके हैं, लिखना सीख चुके हैं। You can take benefit of the writing course as well. इसी तरीके से आपको यूपीएससी का कोर्स मिलेगा जिसमें यूपीएससी, सीएससी और स्टेट पीएससी का सारा सिलेबस आपको इंग्लिश का कवर करवाते हैं। सी सेट से लेकर के RC, answer writing, précis writing, essay writing, everything is covered in this course. You can take benefit of the mission UPSC course as well. SSC और बैंकिंग के कोर्सेज भी अवेलेबल हैं, जिसमें सारा सिलेबस एसएससी बैंकिंग का आपको हर वैरायटी ऑफ क्वेश्चन के साथ में कवर करवाया जाता है। ऐप का लिंक कमेंट सेक्शन में है। कोई भी क्वेरी हो इस नंबर पे व्हाट्सएप करके आप टीम से बात कर सकते हैं। चलिए वोकैब शीट पुराना वाला फॉर्मेट अपना आ चुका है, थोड़ा जूम इन कर दूं मैं। शुरू करेंगे प्रिवेल से। देखिए प्रिवेल का मतलब अगर हिंदी में समझना चाहें तो मतलब अंत में जीतना। जब दो चीज़ों में रस्साकशी चल रही हो, जो लास्ट में विन करे, ट्रायम्फ करे, विक्ट्री जिसको मिले, वो करती है prevail. Despite the rhetoric about reforms, poverty and corruption prevail. बावजूद उस रिटोरिक के, रिटोरिक समझते हैं ना, बड़ी बड़ी बातें, हाई फाई बातें, कह रहा है बावजूद बड़ी बड़ी हाई फाई बातों के, रिटोरिक के, जो रिफॉर्म्स को लेकर के, सुधारों को लेकर के होता है, पॉवर्टी और करप्शन, गरीबी और भ्रष्टाचार आज भी प्रिवेल करते हैं, डोमिनेट करते हैं, जो है मतलब चलन में है। डोमिनेट करना या जीतना दोनों ही प्रिवेल के सिनोनिम है। कोई चीज़ चलन में होती है तो प्रिवेल करती है। प्रिवेल को परसिस्ट या ट्रायम्फ भी बोलते हैं। नाउन फॉर्म है इसकी प्रेवलेंस। प्रिवेल करना, चलन में होना, प्रेवलेंस यानी चलन किसी चीज़ का, है ना। चलो नेक्स्ट वर्ड अपना देखते हैं। चलन तो समझते हो ना भाई, हिंदी वाला वर्ड है चलन, कोई चीज़ जो चलती है वो चलन में होती है। अगला वर्ड है सेडेंट्री। अगर आप सारा दिन बैठे रहें, कुछ काम नहीं करें ज़्यादा, या काम करें तो बैठे बैठे करें, और चलना फिरना और एक्सरसाइज करना आपकी लाइफ में ना हो, तो आप एक ऐसे लाइफस्टाइल में हैं जो मोशनलेस है विद लिटिल एक्टिविटी, और ऐसे लाइफस्टाइल को बोलते हैं sedentary. People with sedentary lifestyles have a greater risk of heart attacks. उन लोगों का जिनका लाइफस्टाइल सेडेंट्री होता है, जो ज़्यादा चलते फिरते नहीं है, उन पे हार्ट अटैक का ग्रेटर रिस्क होता है, हार्ट की बीमारी का बड़ा खतरा होता है। सेडेंट्री को स्टेशनरी, आइडल और स्लगिश भी बोलते हैं। You will see the word sedentary in the article today.
चलिए नेक्स्ट वर्ड है ऑनसेट। जब कोई चीज़, और कौन सी चीज़, बहुत नेगेटिव चीज़, अनप्लेजेंट चीज़ शुरू होती है ना, तो उसकी बिगनिंग को या शुरुआत को बोलते हैं ऑनसेट। ऐसा नहीं है आपके एग्जाम शुरू हो रहे हैं तो आप बोल रहे हो ऑनसेट ऑफ एग्जाम, नहीं। कहीं वॉर शुरू हुई है, इन्फेक्शन शुरू हुआ है, भयंकर गर्मियाँ, भयंकर सर्दियाँ, भयंकर बारिश, भयंकर बाढ़, इस तरह के जो बुरे हादसे हैं जब इनकी शुरुआत होती है तो ऑनसेट वर्ड से बताया जाता है। India should upgrade its health infrastructure. Bharat को अपना हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड करना चाहिए, हॉस्पिटल्स को और क्लिनिक्स को। और कब? Before the onset of another infectious pandemic. Onset से पहले, शुरुआत से पहले, बिगिनिंग से पहले एक और इन्फेक्शियस पैंडेमिक के, एक और फैलने वाली महामारी के। बिगिनिंग, ऑनस्लॉट, असॉल्ट सभी इसके सिनोनिम्स हैं। You will see the word onset in the article today. याद रखना क्लोज टेस्ट में ऐसे वर्ड्स आते हैं, नेगेटिव चीज़ों के साथ में इस वर्ड को यूज करना है। नेक्स्ट वर्ड है अपना देर बाय, एक एडवर्ब होती है। देर बाय को अगर हिंदी में समझना हो या आसान भाषा में इंग्लिश में समझना हो तो इसको लिख सकते हैं as a result of that, इस चीज़ के नतीजन। ये जो पूरा मैंने बोला ना, इस चीज़ के नतीजन, इसको इंग्लिश में देर बाय से लिखा जाता है। She studied diligently thereby improving her chances of success. उसने बहुत डिलीजेंट मैनर में, मेहनत वाले तरीके से स्टडी किया। डिलीजेंटली मतलब डिलीजेंस के साथ में, जिसमें आप मेहनत भी करते हो और रेगुलरिटी भी बनाए रखते हो। और कह रहे हैं जी as a result of that improve करते हुए, देर बाय बेहतर बनाते हुए अपने सक्सेस के चांसेस को। Consequently, thus, hence, as a result, by that means सभी इसके सिनोनिम्स हैं। You will see this word adverb in the article. चलिए लास्ट वर्ड है अपना डेबिलिटेट। किसी को इतना कमजोर बनाना मतलब अप, अपाहिज बना देना। हमने बोलते हैं ना इसको अपाहिज बना दिया है, गरीबी ने देश को अपाहिज बना दिया है, करप्शन ने। तो जब ये ऐसा बोलते हो किसी को अपाहिज बना रहे हो आप, मेक वीक कर रहे हो, कमजोर बना रहे हो, वहां इस वर्ड का इस्तेमाल होगा। अगर आपके दांत में दर्द है और आप कुछ काम नहीं कर पा रहे हो तो आप बोल सकते हो कि मेरे दांत में डेबिलिटेटिंग पेन है, ऐसा पेन है कि मैं कुछ कर भी नहीं पा रहा हूँ, अपाहिज के जैसा हो गया हूँ। Protracted strikes have debilitated the industry. लंबी चलती हुई हड़तालों ने देश को या इंडस्ट्री को अपाहिज बना दिया है, डेबिलिटेट कर दिया है। Weaken, paralyse, cripple, impair, undermine सभी इसके सिनोनिम्स हैं। और दो ईडियम्स भी हैं या फ्रेजल वर्ब्स हैं, याद रखें। हॉलो आउट करना, हॉलो यानी खोखला, आउट मतलब बाहर। किसी चीज़ के अंदर की मिट्टी निकाल के, किसी चीज़ के अंदर का सामान निकाल के उसको खोखला कर देंगे तो कमजोरी बना रहे हैं ना आप उसको, तो होलो आउट करना बोलते हैं इसको। और दूसरी जो फ्रेजल वर्ब है ईट अवे एट करना। जैसे जंग किसी चीज़ को खा जाती है, उसको कमज़ोर बना देती है, वो उसको ईट अवे एट करती है। ठीक है, जंग खा जाती है ना, ईट अवे करती है, तो ईट अवे एट करना, कमज़ोर बनाना।
मैं जानता हूँ बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको एक साथ दे रहा हूँ, लेकिन बात यह है कि इन्फॉर्मेशन आपको रोज़ दी जाती है। जो बच्चा क्लास में रेगुलर है और 20 बार उसने सब कुछ सुन लिया अलग अलग क्लासेस में, तो उसके दिमाग में वर्ड्स बैठ चुके हैं ऑलरेडी। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन ओवरलोड लग रहा है तो इसका मतलब है आप रोज़ रीडिंग नहीं करते हैं। कोई भी एक टीचर पकड़ लो, रीडिंग अपनी रोज़ करो। लास्ट अपने पास वर्ड है, फ्रेज है, ईडियम है, कट कॉर्नर्स। ये अच्छे से समझाई हुई है आपको मैंने। मान लीजिए आपको कोई चीज़ बनानी है ऐसी चौरस, लेकिन आपका बजट है सौ डॉलर का और आपको बनाने में लग गए एक सौ बीस डॉलर्स। अब आप क्या करोगे? अपनी कॉस्ट कम करने के लिए लास्ट के कॉर्नर्स काट दोगे साइडों से। भाई लंबाई चौड़ाई तो उतनी रहे, चार बाई पाँच का मुझे बताया तो बनाना तो उतना ही है, तो थोड़ा सा कॉर्नर काट के या राउंड करके मैं सौ डॉलर पे लाने की कोशिश करूंगा मेरे प्रोडक्ट को। वहीं से इस ईडियम को निकाला गया है, कहीं पे कंजूसी करना, किफ़ायती करना, ताकि आपका खर्चा कम हो सके। Cut corners. The builder of the collapse bridge was accused. इस गिरे हुए पुल का जो बिल्डर था वो अक्यूज था, उस पर आरोप लगा था of cutting corners, corners cut करने का या कंजूसी करने का ड्यूरिंग कंस्ट्रक्शन, ब्रिज की कंस्ट्रक्शन के दौरान। अच्छा माल मत यूज़ करो, कच्चा बच्चा बना दो जैसा मर्जी है ना, पैसा बचाने के लिए, तो ब्रिज बाद में कोलैप्स कर जाएगा। चलिए इसको कट डाउन करना बोलते हैं, पिंच पेनीज करना भी बोलते हैं। आप एक छोटी छोटी पेनी जो है, एक एक पैसा जो है उसको पिंच करके जो पकड़ कर बैठे हो आप, है ना, खर्चा करने से बच रहे हो, तो ये सभी इसके सिनोनिम्स हैं। चलिए कुछ पुराने वर्ड्स हैं, कुछ नए हैं। अब आ जाओ आर्टिकल पे एक समरी आपको दें। देखिए दो तीन बीमारियों में भारत दुनिया में सबसे आगे है। पहली बीमारी है डायबिटीज़, एक बीमारी है heart disease, coronary artery disease, और तीसरी है रेबीज़ जो कुत्तों के काटने से होती है। आज रेबीज़ की बात नहीं हो रही है, हालांकि ये टॉपिक है किसी और दिन किसी और आर्टिकल का। भारत में सबसे ज़्यादा आपको सड़कों पे कुत्ते मिलेंगे और दुनिया में 80-90% रेबीज़ से मरने वाले केस भारत में होते हैं। आज डायबिटीज़ की बात हो रही है। डायबिटिक हर आदमी ऑलमोस्ट हो चुका है देश में, 40% आबादी को शुगर है और इसका रीज़न क्या है? हमारा ख़राब खाना। जिस खाने को आप हेल्दी मानते हो ना, घर पे रोटी खाऊंगा, सब्जी खाऊंगा, तेल में बनी हुई है ना, चिपड़ी हुई, ये जो रोटियां जो आप खा रहे हैं दिन रात, सब्जियां खा रहे हैं तेलों में बनी हुई, और एक्टिविटी जो आप नहीं करते हैं, घर में बैठे रहते हैं, कुछ काम नहीं करना है, कोई भागना नहीं है, कोई एक्सरसाइज का शेड्यूल नहीं है, इस वजह से हमारे जीन्स ऐसे हो चुके हैं कि हर आदमी को डायबिटीज़ हो रहा है। इसी चीज़ को इस आर्टिकल में बड़ा इंटरेस्टिंग तरीके से बताया गया है और सरकार से गुजारिश है इस आर्टिकल के थ्रू कि कोई स्टेप्स ऐसे उठाएं हेल्थ पॉलिसी में, लोगों को अवेयरनेस मिले डायबिटीज़ को मैनेज करने की। और सबसे बड़ी बात यह है कि भारत में मोस्ट लोगों को पता ही नहीं है कि उनको शुगर है, बस ऐसे ही काम चल रहा है उनका, ज़िंदगी छोटी हो जाती है शुगर की वजह से, सत्तर साल का आदमी पचपन में निपट जाता है। चलिए शुरू करें आर्टिकल को। क्रिटिकल कंसर्न टोन में लिखा हुआ आर्टिकल है, कंसर्न होकर के बता रहा है आपको।
कह रहा है जी from around 200 million in 1990 the number of people with diabetes has quadrupled globally to over 800 million in 2022। कह रहा है जी इस आंकड़े से लेकर के फ्रॉम अराउंड आंकड़ा है 200 मिलियन का यानी 20 करोड़ का 1990 में। कह रहा है जी 1990 में 20 करोड़ के आंकड़े से लेकर के फ्रॉम, कह रहा है जो नंबर है ना, जो उन लोगों का है, आंकड़ा जो है उन लोगों का जिनके डायबिटीज़ है, वो चार गुना हो गया है, क्वाड्रुपल हो गया है। डबल यानी दो गुना, ट्रिपल यानी तीन गुना, क्वाड्रुपल यानी चार गुना। और कहाँ हो गया है? पूरी दुनिया में। और ये पहुंच गया है 200 मिलियन से टू लगा के बता रहा है 800 मिलियन के भी पार। और कब? 2022 में। तो 30 सालों में चार गुना डायबिटीज़ पूरी दुनिया में हो गई है। कह रहा है जी while the global diabetes prevalence in adults rose from 7% to 14% between 1990 and 2022। कह रहे जबकि दुनिया भर में डायबिटीज़ का जो प्रचलन है, डोमिनेंस है, प्रेवलेंस है एडल्ट्स में यानी 18 से ऊपर के लोगों में, ये भी राइज कर गया है 7% से 14% 1990 से 2022 के बीच में। तो संख्या में हम चार गुना हो गए हैं और परसेंटेज में हम दुगने हो गए हैं डायबिटीज़ वाले अगर केसेस की बात करें। कह रहा है जी ये किसने बताया? ये पता लगा as in data release in the Lancet on November 13। जैसा कि पता लगा हमें उस डेटा से जो रिलीज किया गया लैंसेट नाम के जर्नल में, मैगजीन में, नवंबर 13 को। समझ गया? दुनिया भर में डायबिटीज़ की ये पिक्चर है। 1990 में 7% आबादी जो कि 20 करोड़ के आसपास थी उसको डायबिटीज़ था। 2022 में दुगनी यानी 14% आबादी जो कि 880 करोड़ के आसपास है उसको डायबिटीज़ है। चलिए द नंबर की वर्ब है हैज क्वाड्रुपल्ड, प्रेवलेंस की वर्ब है रोज। अच्छा, फ्रॉम टू का आप देख चुके हैं कहाँ से कहाँ तक बढ़ा, फ्रॉम 7% टू 14%। ठीक है, बिटवीन एंड लगा हुआ है, फ्रॉम टू लगा हुआ है, याद रखना इन पेयर्स को, एक साथ चलते हैं ये बिटवीन एंड और फ्रॉम टू। चलिए कॉन्सेप्ट है ग्रामर का, थोड़ा सा बाद में करवाता हूँ, फ्लो बना लो, यहीं पे इस कॉन्सेप्ट पे वापस आएंगे। कह रहा है जी at 212 million India has the highest number of people with diabetes as against China's prevalence of 148 million. कह रहा है जी 212 मिलियन पे, 212 बारह मिलियन कितना हो गया, 21 करोड़। कह रहा है जी 21 करोड़ लोगों पे भारत जो है हाईएस्ट नंबर ऑफ पीपल रखता है डायबिटीज वाले, और किसके सामने? कह रहा है जी एज अगेंस्ट या इन कंपैरिजन विद चाइना के सामने या चाइना की प्रेवलेंस के सामने डायबिटीज की जो है 148 मिलियन की, यानी 15 करोड़ लोगों की। एक मिलियन यानी 10 लाख, 212 मिलियन यानी 21 करोड़।
है ना। तो भारत में 21 करोड़ लोगों को डायबिटीज़ है, चाइना में सिर्फ 15 करोड़ को है। अब आप सोच रहे होंगे सर 21 करोड़ है 140 में से तो क्या हो गया? अरे भाई साहब 140 में से 50-60 तो बच्चे हैं, 50-60 करोड़ तो जो 18 से कम के हैं या बहुत छोटे हैं या 25 तक के भी मान लो आप, उनको कैसे डायबिटीज़ हो जाएगी? ये जो आप 21 करोड़ देख रहे हो ये 60-70% जो 30 से ऊपर के लोग हैं उनमें से है डायबिटीज़, यानी लगभग 25-30% लोग जो हैं डायबिटिक हैं। India की वो है। कह रहा है जी India also top the list of countries with 133 million people over the age of 30 years with untreated diabetes. कह रहा है भारत ने एक और जगह परचम लहराया है अपना, एक और जगह टॉप मारा है। कह रहा है India ने टॉप कर दिया उस लिस्ट को भी, उस फहरिस्त को भी जो उन कंट्रीज की थी जिनमें 133 मिलियन पीपल थे, या हमारे पास 133 मिलियन पीपल थे, 13 करोड़ थे 30 साल से ऊपर के, जिनकी डायबिटीज़ अनट्रीटेड है, जो शुगर लेके घूम रहे हैं उनको पता ही नहीं है। और ये किसके मुकाबले? As against 78 million in China, सामने 78 मिलियन के या 8 करोड़ लोगों के चाइना में। तो हमारे देश में 30 से ऊपर के लगभग तेरह साढ़े तेरह करोड़ लोग हैं जिनके डायबिटीज़ है, उनको पता नहीं है। और डायबिटीज़ तो आपकी ज़िंदगी को छोटा कर देती है, 10-15 साल आपकी जीवन में से निकल जाएंगे, है ना। अनट्रीटेड है तो बिल्कुल निकलने ही वाले हैं। चलिए India की वो है, India की वो है टॉप। कह रहा है जी one reason for the steep increase in the number of those with diabetes was the methodology used for pooling and analysing the data. कह रहा है अब ये अचानक से इतना बढ़ा क्यों? पहले आप बता रहे हो जी 7% को थी, अब बता रहे हो 14% को है। कह रहा है एक रीजन जो है इस स्टीप इंक्रीज का, इस तीखे से उछाल का, स्टीप का मतलब होता है एकदम इस तरह का इंक्रीज, ऐसे नहीं ऐसे। कह रहे जो स्टीप इंक्रीज आया है इसका जो एक रीजन है उस नंबर में, उस आंकड़े में उन लोगों का जिनके डायबिटीज़ है, वो रीज़न था कि जो मैथडोलॉजी है, जो तरीका है जिसको इस्तेमाल किया गया इकट्ठा करने के लिए और एनालाइज करने के लिए डेटा को, तो तरीका जो है हमने चेंज कर दिया, इस वजह से लोगों को डायबिटीज़ ज़्यादा हमें दिखाई दे रही है। अब वो तरीका क्या है? Being on medication for diabetes और having a fasting plasma glucose of 7 millimetre O L, है ना, देख लेना, और मोर, और N H B H B A one C of six point five percent of more. कह रहा है हमने तरीका अब ये बनाया है कि या तो आप डायबिटीज़ की दवाई लेते हो या आपकी फास्टिंग शुगर 127 से ज़्यादा हो। शुगर करवाते हो ना फास्टिंग, तो 110, किसी की 90, किसी की 105, किसी की 115। अगर 7 एम एम ओ एल आ जाए, यानी 127 के आसपास होती है ये ग्राम में, या तो ये इतनी आ जाए या फिर आपकी 3 महीने की एवरेज शुगर टेस्ट जो है H B one A C test, उसमें 6.5% से ज़्यादा आ जाए। तो इन तीनों में से कुछ भी आपके साथ हो रहा है तो आपको डायबिटिक मान लेंगे, शुगर मान लेंगे। तो ये नया तरीका जो हमने यूज़ किया है इसकी वजह से भी डायबिटीज़ के पेशेंट बढ़ रहे हैं। चलिए रीज़न की वर्ब है वॉज। एक चीज़ मैं आपको बता दूं, ये 125 127 जो है ना, ये तो आखिरी स्टेज है। मतलब अगर आपकी 110 112 आ रही है तो भी आप डायबिटिक हो। टेक्निकली तो आज से 10-12 साल पहले इनको भी डायबिटिक माना जाता था, पर आजकल हर आदमी की 110-12 आ रही है तो इनको हम नॉर्मल मान लेते हैं। सही तरीके से चला जाए तो 40-50% एडल्ट्स को डायबिटीज़ है भारत में। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे करें जी, unlike earlier studies that mostly relied on elevated fasting plasma glucose और other single biomarker data, the analysis by NCD risk factor collaboration with support from the WHO या World Health Organization included people whose fasting plasma glucose और ग्लाइकेटेड हीमोग्लोबिन या H B one A C was elevated. लंबा सेंटेंस है। कह रहे जी बिल्कुल उल्टा अर्लियर स्टडीज़ के, पहले भी स्टडीज़ हुई हैं, आज भी हुई है लैंसेट में, इस मैगजीन में। कह रहा है जी पहले वाली स्टडीज़ से बिल्कुल उल्टा, वो स्टडीज़ जो मोटे तौर पे रिलाई करती थी, डिपेंड करती थी बढ़े हुए फास्टिंग प्लाज्मा ग्लूकोज पे। रात भर आपने फास्ट किया, सुबह 10-11 घंटे बाद आपने खाली पेट शुगर टेस्ट करवाया, बढ़ा हुआ आएगा तो आपको शुगर वाला मान लिया जाएगा मरीज। कह रहा है जो इस चीज़ पे रिलाइज करती थी या फिर किसी और सिंगल बायोमार्कर डेटा पे करती थी, किसी ऐसे डेटा पे जो आपकी बॉडी के ऊपर डिपेंडेंट हो, है ना, कोई टेस्ट में कोई आपका रिजल्ट आया हो। कह रहा है इस बार का जो एनालिसिस है लैंसेट का, और ये एनालिसिस हुआ है एनसीडी रिस्क फैक्टर कोलैबोरेशन से, सपोर्ट इसको मिला है डब्ल्यू एच ओ का। तो ये पूरा एनालिसिस किसने करवाया है उसका नाम बताया। कह रहा है इसने तो इंक्लूड कर लिया, इसने तो शामिल कर लिया उन लोगों को भी जिनका प्लास्टिक फास्टिंग प्लाज्मा ग्लूकोज या फिर H B A one C दोनों में से कोई भी एलिवेटेड था। तो हो सकता है आपकी फास्टिंग शुगर ठीक आ रही हो, लेकिन खाना खाने के बाद में अगले दो घंटे के लिए आप डायबिटिक पेशेंट की तरह आपका बॉडी बिहेव करता हो। ऐसा भी तो हो सकता है ना, खाना नहीं खा रहे हो तो आप ठीक हो, लेकिन खाना खाने के बाद तीन घंटे के लिए आप जो है शुगर के मरीज बन जाते हो। तो इस तरीके से दोनों में से कोई भी तरीका हो तो आपको शुगर का मरीज मान लिया जाएगा, और ये इस बार थोड़ा सा अलग हुआ है। चलिए डैट आया स्टडीज़ के लिए, दैट की वो रिलाइट, रिलाई ऑन करना, डिपेंड ऑन करना, निर्भर होना, एलिवेटेड यानी बढ़ा हुआ, एनालिसिस की वो है इंक्लूडेड, प्लाज्मा ग्लूकोज और ग्लाइकेटेड हीमोग्लोबिन की वो है H B A one C एक टेस्ट होता है, आप भी करवा सकते हो, कुछ पचास सौ दो सौ रुपये का टेस्ट है, और घर में आपको हर आदमी का करवा ही लेना चाहिए, खास करके अपने बड़ों का, ठीक है ना। इससे आपको पता लग जाएगा पिछले तीन महीने आपके पापा मम्मी की क्या शुगर रही है और क्या उनको दवाई शुरू करने की ज़रूरत है।
कह रहा है जी taking into account elevated fast, fasting plasma glucose alone without including those with elevated glycated hemoglobin, the study notes misses out many people with diabetes. अब ये सेंटेंस आपको थोड़ा सा अजीब लगेगा देखने में, अगर आप नया नया पढ़ना भी अगर आपने सीखा है ना तो ये सेंटेंस आपको देख के लगेगा यार कैसे पढ़ा जाए इसको, तो आपको इसको पढ़ना सिखाते हैं। जस्ट ए मिनट, एक सेकेंड। हाँ हम्म, कह रहा है जी टेक इनटू अकाउंट करना यानी किसी चीज़ को अपनी कैलकुलेशन में लेना, कंसीडर करना। कह रहा है जी अगर आप कंसीडर कर लें, टेक इनटू अकाउंट कर लें, और किसको, बढ़े हुए फास्टिंग प्लाज्मा ग्लूकोज को अकेले को, सुबह जो है खाली पेट हुई शुगर के टेस्ट को, और कह रहा है बिना इंक्लूड किए उन लोगों को जिनके एलिवेटेड तीन महीने की शुगर होती है, मतलब तीन महीने का टेस्ट जो है H B A one C जिसमें उनकी शुगर बढ़ी हुई आती है, कह रहा है अगर उनको छोड़ दें और सुबह खाली पेट वालों को ही डायबिटिक मान लें, तो कह रहा है ये काम जो है ना स्टडी ऐसा नोट करती है, स्टडी ने ऐसा माना है कि ये काम मिस आउट कर देता है, छोड़ देता है या चूक जाता है कई लोगों से, और जिनके है डायबिटीज़ विद डायबिटीज़, और ख़ास करके कहाँ, पर्टिकुलरली इन साउथ एशिया, खास करके साउथ एशिया के अंदर। चलिए टेकिंग इनटू अकाउंट सब्जेक्ट है, वर्ब है इसकी मिसेस आउट, मिस आउट करना, किसी को चूक जाना है ना, किसी को कैलकुलेशन करने में भूल कर देना, ठीक है ना। टेकिंग अकाउंट इसका कलर चेंज कर देंगे बाद में, अभी हो नहीं रहा, पता नहीं क्या हुआ है, बट ट्राई करूंगा फिर से। हम्म, टेक इनटू अकाउंट करना यानी किसी चीज़ को अपने कैलकुलेशन में लेना, तो इसकी वर्ब है मिसेज आउट और स्टडी की वर्ब है नोट्स। ऐसे सेंटेंस की स्ट्रक्चर बनी हुई है। चलिए कह रहा है जी that diabetic prevalence in India has increased in last three decades is beyond doubt even if the absolute numbers are contested. कह रहा है जी दैट यानी ये बात की, कौन सी बात, कि डायबिटीज़ का जो चलन है भारत में बढ़ चुका है, इंक्रीज हो चुका है पिछले तीस सालों में, लास्ट थ्री डेकेड्स में। ये बात जो है बियॉन्ड डाउट है, किंतु परंतु के परे है। बियॉन्ड डाउट मतलब जिसपे कोई डाउट ही ना हो, तो इस बात पे हमें कोई डाउट नहीं है। कह रहा है यहाँ तक कि अगर, अगर एब्सोल्यूट नंबर जो हैं वो कंटेस्टेड भी हों, उनको उनके ऊपर कोई कंट्रोवर्सी भी हो, कोई आर्गुमेंट भी हो, कोई आदमी बोल दे भाई भारत में तीस करोड़ को नहीं है, पच्चीस करोड़ को डायबिटीज़ है, कोई बोल दे नहीं पैंतीस करोड़ को है, तो ये पच्चीस तीस पैंतीस पे भले झगड़ा हो, इसकी बात हम नहीं कर रहे, लेकिन ये बात पे कोई झगड़ा नहीं है, कोई डाउट नहीं है कि नंबर जो प्रचलन है डायबिटीज़ का वो भारत में तीस सालों में बढ़ा है। चलिए सेंटेंस की स्ट्रक्चर क्या है, दैट ये बात की, इसकी वो है इज, समझ पा रहे हो? दैट है ना, this has happened is beyond doubt. Diabetes prevalence यानी शुगर का प्रचलन या चलन, इसकी वर्ब है हैज इंक्रीज्ड। नंबर्स की वर्ब है आर कंटेस्टेड, कंटेस्ट करना, किसी चीज़ पे आर्ग्यूमेंट करना, किसी चीज़ पे डिसएग्रीमेंट दिखाना। चलिए ये बियॉन्ड डाउट वर्ड को देखना। जिस जिस चीज़ पे कोई सवाल ना हो, कोई डाउट ना हो, वो चीज़ होती है बियॉन्ड डाउट, है ना, सवालों से परे। और इसको आप अंग्रेजी में आउट ऑफ क्वेश्चन से भी बताते हैं, ठीक है। जैसे कोई आदमी पढ़ाई नहीं कर रहा, कोई लड़का, अब आप पूछो यार इसकी तैयारी कैसी होगी, तो इसका सिलेक्शन नहीं होना बियॉन्ड डाउट है। भाई जिसका पढ़ के नहीं हो रहा इसका बिना पढ़े कैसे हो जाएगा, इसने तो सिलेबस देखा भी नहीं अपना। तो ये होता है आउट ऑफ क्वेश्चन होना या बियॉन्ड डाउट होना। लेकिन दूसरी एक ईडियम है आउट ऑफ द क्वेश्चन, इसमें द एक्स्ट्रा लगा हुआ है। आउट ऑफ द क्वेश्चन का मतलब है इम्पॉसिबल। जब आप हिंदी बोल दो ना सवाल ही नहीं है, सवाल ही नहीं है। एक तो मैं ये बोल रहा हूं इस आदमी का सिलेक्शन जो है ना होना वो बियॉन्ड क्वेश्चन है, इस आदमी का सिलेक्शन नहीं होगा, आउट ऑफ क्वेश्चन है। और एक मैं बोल रहा हूँ आउट ऑफ द क्वेश्चन है, ये चीज़ इम्पॉसिबल है। वैसे एक जैसा ही है लेकिन द लगने से इसमें नेगेटिविटी आ जाती है। और ये चलो दिमाग में सोचो, इन दोनों में फर्क बना करके देखो, है ना, फिर आपको थोड़ा सा फील होगा। दोनों का अलग अलग मीनिंग निकाल के सेंटेंस बनाओ हिंदी में। चलो आगे बढ़ते हैं। कह रहा है जी while consumption of unhealthy foods, particularly high calorie foods, calorie foods rich in carbohydrates and saturated fats and a sedentary lifestyle are two major controllable risk factors for diabetes. कह रहा है जहां पे कंजम्पशन यानी खा लेना अनहेल्दी फूड को, खास करके हाई कैलोरी फूड जिसमें डाइ जिसमें कार्बोहाइड्रेट्स और सैचुरेटेड फैट बहुत ज़्यादा है, कह रहा है और आपका सेडेंटरी लाइफस्टाइल है, बैठे बैठे जीवन जीने का जो तरीका है, कह रहा है जहां ये दोनों बड़े कंट्रोलेबल रिस्क फैक्टर्स हैं, ऐसे रिस्क फैक्टर्स हैं डायबिटीज़ के जिनको कंट्रोल किया जा सकता है। बैठे मत रहो एक जगह पे, एक्सरसाइज करो हर रोज, और आप ऐसा फूड मत खाओ जिसमें कार्ब्स और सैचुरेटेड फैट ज़्यादा हो। कह रहे हैं जहां ये दोनों चीज़ें हैं वहीं पे the role of tobacco in causing diabetes has not been highlighted sufficiently. वहीं पे तंबाकू का जो रोल है डायबिटीज़ को कॉज करने में उसको हाईलाइट नहीं किया गया है पर्याप्त तौर पे, सफिशिएंट मैनर में। तो वैसे तो तीन ही फैक्टर्स होते हैं डायबिटीज़ के रिस्क फैक्टर्स, गंदा खाना, एक्सरसाइज नहीं करना बिल्कुल भी, बैठे रहना, और स्मोकिंग करना या टोबैको को चू भी करते हैं ना कुछ लोग, खाते रहते हैं, थूकते रहते हैं। तो ये तीन चीज़ें हैं डायबिटीज़ के पीछे। चलिए सेंटेंस की स्ट्रक्चर देखते हैं। High caloric foods, saturated fats और सेडेंटरी लाइफस्टाइल, इन तीनों की वर्ब है आर.
ठीक है, इनफैक्ट सैचुरेटेड फूड भी यहाँ सब्जेक्ट नहीं है। High caloric food rich in carbs and saturated fats, तो ये rich in carbs and saturated fat तो पूरा एडजेक्टिवल फ्रेज है, तो फूड्स और लाइफस्टाइल की वर्ब है आर। रोल ऑफ टोबैको की वर्ब है has not been highlighted. Sedentary यानी स्लगिश, स्टेशनरी, मोशनलेस, एक जगह बैठे रहने वाला। कह रहा है according to a November 2023 WHO report there is overwhelming evidence that cigarette smoking raises the risk of developing diabetes by 30 to 40%. कह रहा है एक रिपोर्ट के हिसाब से 2023 की WHO की बहुत ज़्यादा या ओवरवेलमिंग एविडेंस हमारे पास है। ओवरवेलमिंग मतलब ओवर पावरिंग, इतनी एविडेंस मतलब जिसको नोटिस करना पड़े आपको, जिसको आप जो है निगलेक्ट ना कर सको। तो बहुत ज़्यादा एविडेंस हमारे पास है कि सिगरेट स्मोक करना आपका डायबिटीज़ रिस्क जो है 30 से 40% बढ़ा देता है। और किसके मुकाबले? Compared with those who do not smoke, उन लोगों के मुकाबले उनके कंपैरिजन में जो स्मोक नहीं करते हैं। तो ये 30 से 40% का अकेला सिगरेट स्मोकिंग जो है डायबिटीज़ के पीछे है। एविडेंस की वो है इज, एविडेंस आपको पता है सबूत को बोलते हैं, प्रूफ को बोलते हैं, लेकिन एविडेंस एक अनकाउंटेबल नाउन है, इसके आगे एस का इस्तेमाल नहीं होता है ना। Evidence, machinery, equipment, bread, paper, advice, legislation, jewellery, furniture, software, hardware. चलो सिगरेट स्मोकिंग की वो है रेजेस। हम्म, कह रहा है जी nicotine the addictive substance in tobacco impairs the function and amount of insulin producing beta cells. कह रहा है जो निकोटीन है जो एक एडिक्टिव सब्सटेंस है, लत लगाने वाला एक पदार्थ है। सब्सटेंस यानी चीज़ या पदार्थ, एडिक्टिव यानी जिसकी लत लगे। कह रहा है जो लत लगाने वाली चीज़ भी होती है तंबाकू के अंदर, ये इम्पेयर कर देता है, कमज़ोर या अपाहिज बना देता है फंक्शन को और मात्रा को इंसुलिन प्रोड्यूस करने वाली बेटा सेल्स की हमारी बॉडी में। कह रहा है जी thereby affecting insulin production and regulation of glucose production. इस प्रकार से देयर बाय अफेक्ट करते हुए या प्रभावित करते हुए बॉडी में इंसुलिन की प्रोडक्शन को और ग्लूकोज के रेगुलेशन को। कह रहा है which together play an important role in the onset of diabetes. ये वही दो चीज़ें हैं जो मिल करके प्ले करती हैं एक इंपॉर्टेंट रोल को डायबिटीज़ के ऑनसेट में, डायबिटीज़ की शुरुआत में। तो डायबिटीज़ क्या होता है, आपकी बॉडी में या तो इंसुलिन ठीक से बन नहीं रहा, या फिर वो इंसुलिन जो बन रहा है वो ठीक से शुगर को पचा नहीं पा रहा है ना, उसको मसल्स में धकेल नहीं पा रहा इंसुलिन। दोनों चीज़ों को अगर मिक्स कर दें तो बन गया डायबिटीज़। तो निकोटीन जो है ये दोनों कामों को तेज कर देता है, इन दोनों चीज़ों को हवा देता है। ठीक है, चलिए निकोटीन की वो है इम्पेयर्स, देयर बाय यानी इस प्रकार से, ऑनसेट यानी शुरुआत किसी भी गलत चीज़ की, है ना, गंदी चीज़ की, वॉर, इन्फेक्शन, बीमारी, इनकी शुरुआत को ऑनसेट से बताया जाता है। विच आया है इन दोनों चीज़ों के लिए, विच की वर्ब है play, which play an important role.
Thereby आपको याद है as a result of that, Hindi में बोलते हैं इस प्रकार से, ये English में बोलते हैं as a result of that. कह रहा है nicotine also induces insulin resistance, another factor causing diabetes. Nicotine साथ ही साथ इंसुलिन रेजिस्टेंस को भी इंड्यूस करता है, ये एक और फैक्टर है डायबिटीज़ को कॉज करने का। इंसुलिन रेजिस्टेंस यानी बॉडी में इंसुलिन है लेकिन इंसुलिन काम का नहीं है, आपकी बॉडी उस इंसुलिन की बात नहीं मान रही है ना, वो इंसुलिन आपकी शुगर को पचाने की कोशिश करता है लेकिन बॉडी क्या है उस इंसुलिन को काम नहीं करने देती, तो इसको बोलते हैं इंसुलिन रेजिस्टेंस। इस चीज़ को भी निकोटीन, निकोटीन जो है इंड्यूस करता है, इसका कारण बनता है। कह रहा है beside sharply lowering the risk of diabetes, avoiding tobacco in all forms is associated with a reduced risk of cardiovascular disease. कह रहा है साथ ही साथ बहुत तेज़ी से लोअर करने के, कम करने के डायबिटीज़ के जोखिम को, ये जो अवॉइड करने का काम है टोबैको को, इसकी हर एक फॉर्म में ये जुड़ा हुआ है, एसोसिएटेड विद है एक कम होते हुए रिस्क से जो है कार्डियोवैस्कुलर डिसीज़ का या दिल की बीमारियों का। And mortality in people with diabetes, और मोर्टेलिटी का या डेथ्स का उन लोगों में जिनको डायबिटीज़ है। तो कहने का मतलब क्या है, अगर आप स्मोकिंग करना या तंबाकू खाना छोड़ देते हैं तो आप अपनी हार्ट हेल्थ को भी अच्छा करेंगे, डायबिटीज़ को भी होने से रोकेंगे खुद को, है ना, देरी से होगी आपको डायबिटीज़ और 10 साल। और तीसरा क्या, अगर डायबिटीज़ आपको है तो आपके डेथ होने के चांसेस स्मोकिंग छोड़ने पे और बढ़ जाते, कम हो जाते हैं, है ना। डायबिटिक आदमी को तो स्मोक करना ही नहीं है, कहने का मतलब ये। चलिए अवॉइडिंग की वो है स्मोक नहीं किसी भी फॉर्म में, चाहे वो खाने वाला वो मिला के खाते हैं ना, जर्दा बना के अपने हाथों से रगड़ रगड़ के। चलो मोर्टेलिटी यानी डेथ को बोलते हैं। कह रहा है the role of managing gestational diabetes in reducing the risk of both mother and child developing diabetes at a later stage can not be over emphasised. कह रहा है जी रोल एक और भी है मैनेज करने का जेस्टेशनल डायबिटीज़ को। देखिए जेस्टेशन पीरियड होता है किसी भी चीज़ का वो समय जब वो पैदा हो रही हो, जैसे आपके दिमाग में कोई आइडिया पैदा हो रहा है तो वो अपने जेस्टेशनल पीरियड में है, और वैसे ही अगर कोई बच्चा अपनी माँ की कोख में है तो वो भी 9 महीने का जेस्टेशनल पीरियड जो है उसमें रहता है। तो यहाँ पे माँ और बच्चे की बात हो रही है। कह रहा है जो भूमिका है जेस्टेशनल डायबिटीज़ को मैनेज करने की, जब बच्चा माँ की कोख में हो तो माँ का डायबिटीज़ कम हो, है ना, उसका शुगर लेवल कम हो। और ये किस लिए कम हो, ताकि रिड्यूस किया जा सके माँ और बच्चे दोनों के लिए डायबिटीज़ को डेवलप करने को बाद में जाकर के लेटर रेट पे। कह रहा है इस चीज़ की भूमिका को भी और ज़्यादा एम्फसाइज नहीं किया जा सकता, ये चीज़ इतनी ज़रूरी है कि इसको बढ़ा चढ़ा के बताने की ज़रूरत ही नहीं है।
अगर प्रेगनेंसी के दौरान माँ का शुगर लेवल बहुत ज़्यादा है, बहुत चांसेस हैं कि बच्चे को भी डायबिटीज़ हो जाएगी और माँ भी आगे जाके डायबिटिक रहेगी। तो जस्ट जेस्टेशनल डायबिटीज़ को आपको हमेशा कम करके रखना है, मैनेज करना है, डॉक्टर का काम है ये। चलिए, द रोल की वो है can not be over emphasize. Emphasize करना है किसी चीज़ पे ज़्यादा एम्फोसिस डालना, तो ये चीज़ इतनी इंपॉर्टेंट है कि इस पर कितना भी एम्फोसिस डाल लो वो कभी भी ज़्यादा नहीं हो सकता। कह रहा है with 133 million people remaining undiagnosed, India has to rapidly scale up diagnosis. कह रहा है जी 13 करोड़ भोले वाले लोगों के साथ ही जो रिमेनिंग है, जो बने हुए हैं आज भी अनडायग्नोज्ड, जिनके डायबिटीज़ है, लेके घूम रहे हैं, खाते पीते घूम रहे हैं, है ना, सर दुखता रहता है इनका, हाथ पैर में ताकत नहीं है, किसी काम को करने में मन नहीं लगता क्योंकि अंदर डायबिटीज़ है। कह रहा है जी इतनी बड़ी आबादी के डायबिटीज़ को चुपचाप लेके घूमने के साथ ही भारत को ज़रूरत है कि बहुत तेज़ी से स्केल अप करे, एक लेवल ऊपर लाए, अपग्रेड करे अपने डायग्नोसिस को, अपने टेस्टिंग सेंटर्स को। और क्यों? To meet the 2030 WHO target for diabetes, ताकि 2030 में WHO का जो टारगेट मिला है शुगर को लेके उसको हम मीट कर पाएँ। और टारगेट क्या है? 80% of people with diabetes are diagnosed. 100 में से 80 लोग जिनको डायबिटीज़ है वो डायग्नोज्ड हो, उनका पता लगे। मतलब 20 से ज़्यादा ऐसे भोले वाले नहीं होने चाहिए, मूर्ख नहीं होने चाहिए किसी भी देश में जिनके डायबिटीज़ है उनको पता नहीं है। 20 मैक्सिमम हो सकते हैं 100 में से। And 80% of people with diagnosed diabetes have good control of glycaemia. और जिनमें 80 को पता लग गया है उनमें से भी 80% का जो डायग्नोज हो चुके हैं, जिनका जांच हो चुकी है, उनका अपनी ग्लाइसीमिया पे, ब्लड शुगर पे अच्छा कंट्रोल है। यानी 100 में से 100 लोगों को डायबिटीज़ है तो कम कम से कम 64 लोग ऐसे हैं जिनकी डायबिटीज़ बड़े अच्छे से मैनेज्ड है, दवाई वाई लेते हैं, वो सब ठीक ठाक उनका चल रहा है। तो ये टारगेट हमें डब्ल्यू एच ओ से मिला हुआ है। India की वो है हैज़, ठीक है, India की वो है हैज़ 80% की वो है आर डायग्नोज्ड, 80% की वो है। चलिए एक ग्रामेटिकल कॉन्सेप्ट है। देखो English में आपको दो नंबर से ना दो फ्रेज मिलेंगे, एक तो मिलेगा द नंबर और एक मिलेगा अ नंबर। द नंबर का मतलब होता है आंकड़ा, फिगर। अ नंबर जो है ये एक एडजेक्टिव है, अ लॉट ऑफ का सिनोनिम है। अ ह्यूज नंबर मतलब बहुत सारा आंकड़ा, अ लार्ज नंबर मतलब बहुत सारी चीज़ें। तो अ नंबर को अ लॉट ऑफ माने, द नंबर एक नाउन है, इसका मतलब होता है आंकड़ा। दोनों के बाद में प्लूरल नाउन आएगा और उसके बाद में वर्ब आएगी सिंगुलर द नंबर के साथ और प्लूरल अ नंबर के साथ। अब मैं आपको टेक्निकली समझाया मैंने, ये प्रैक्टिकली देखो बड़ा आसान है ये। द नंबर ऑफ बॉय या बॉयज पासिंग द एग्जाम हैज या हैव इंक्रीज्ड। जो आंकड़ा है लड़कों का एग्जाम को पास करने वाले, वो आंकड़ा इंक्रीज हो चुका है, आंकड़ा इंक्रीज हुआ है। द नंबर, द नंबर मतलब एक नाउन है, फिगर की बात कर रहा है, आंकड़े की, समझ पा रहे हो?
तो आपको क्या करना है, द नंबर यानी आंकड़ा सिंगुलर एक नाउन है, इसकी वर्ब जो आएगी ना वो सिंगुलर आएगी, यहाँ पे आपको लिखना है हैज इंक्रीज्ड। इतनी बात समझ गए, क्योंकि आंकड़ा सिंगुलर है, वर्ब सिंगुलर आएगी, द नंबर हैज इंक्रीज्ड, आंकड़ा बढ़ चुका है। और ऑफ के बाद में आपको प्लूरल नाउन का इस्तेमाल करना है, क्योंकि आंकड़ा लड़कों का है, लड़के का नहीं है। अगर एक लड़का है तो फिर एक ही लड़का है, फिर आंकड़े की क्या जरूरत है भाई, और आंकड़ा बढ़ेगा कैसे? लड़के बहुत सारे हैं और उनका आंकड़ा बढ़ा है, तो the number of boys passing the exam has increased. ये तो हो गया आपका द नंबर वाला कॉन्सेप्ट। अब दूसरा देखो, a huge number of boy या बॉयज हैज या have pass the exam this year. बहुत सारे लड़के ने, लड़कों ने एग्जाम को इस बार पास किया है। ये जो बीच में ह्यूज देख रहे हो, इसकी जगह लार्ज भी आ सकता है, ठीक है, या यहाँ पे अ नंबर भी लिखा जा सकता है बिना इसके। यहाँ पे a huge number, a large number जो है अ लॉट ऑफ की बात कर रहा है। बहुत सारे लड़कों ने एग्जाम को पास किया है इस साल, आंकड़ों ने पास नहीं किया है। यहाँ पे आंकड़ा बढ़ा था, द नंबर हैज इंक्रीज्ड, लेकिन यहाँ पे आंकड़े ने एग्जाम पास नहीं किया, लड़कों ने एग्जाम पास किया है। समझ पाए मेरी बात को? तो ये द लार्ज नंबर या लार्ज नंबर जो आप देख रहे हो अ लॉट ऑफ का सिनोनिम है। यहाँ भी ऑफ के बाद में आपको प्लूरल ही नाउन चाहिए, क्योंकि लड़के बहुत सारे हैं, आपको बॉयज लिखना चाहिए, लेकिन, लेकिन बाद में वर्ब आएगी प्लूरल, ठीक है। लड़कों ने एग्जाम पास किया, आंकड़े ने एग्जाम पास नहीं किया। आंकड़ा बढ़ सकता है लेकिन आंकड़ा एग्जाम को पास नहीं कर सकता। क्लियर है मामला? अगर इस टॉपिक, इस लॉजिक से चलोगे तो ये कॉन्सेप्ट आपको हमेशा याद रहेगा। प्लूरल नाउन आएगा अ नंबर द नंबर के बाद में, लेकिन द नंबर सिंगुलर वर्ब लेता है, अ नंबर अपने बाद में प्लूरल वर्ब लेता है। ये बॉयज की वर्ब है हैव, यहाँ पे द नंबर की वर्ब है हैज। चलिए रैप अप करेंगे क्लास को। क्विज पे आ जाओ अपने। चार सेंटेंसेज है, इनको प्रॉपर आपको अरेंजमेंट फॉलो करना है ना, कैसे इनको बिठाओगे आप। आराम से वीडियो को पॉज करें, चारों को पढ़ें और देखें आपके दिमाग में क्या सीक्वेंस बैठता है। देखो जी, ए में बताए गए हैं सेडेंटरी लाइफस्टाइल और अनहेल्दी फूड डायबिटीज़ के रिस्क फैक्टर्स। डी में बताया गया साथ ही साथ स्मोकिंग भी है, स्मोकिंग इज ऑल्सो लिंक्ड। तो ए के बाद तो डी आएगा भाई, ये तो है ही, ये भी है, तो बी वाला बाद में आ जाएगा, पहले वाला पहले आ जाएगा। ए और डी दोनों में रिस्क फैक्टर्स बताए हैं, है ना, तो ए के बाद में डी। अब बचा बी और सी। शुरू करेंगे पहले बी से, क्योंकि यहाँ पे India को इंट्रोड्यूस किया जा रहा है, भारत में क्या बीमारी है, और फिर ये बताया जा रहा है नया वाला सिस्टम जो है, आ, उसमें इन दोनों चीज़ों को इंक्लूड किया जाता है, H B one A C test को और फास्टिंग प्लाज्मा सुबह जो खाली पेट वाले टेस्ट को। तो India में बहुत लोग अनडायग्नोज्ड हैं। बी से शुरू होगा आपका पैराग्राफ, फिर सी में बताओगे नया तरीके के अंदर किन किन लोगों को डायबिटिक माना गया है, फिर ए में बताओगे मेन कारण क्या है, फिर डी में बताओगे एक एडिशनल कारण भी है स्मोकिंग, इससे डायबिटीज़ होता है। तो बी सी ए डी। चलो नेक्स्ट पे आ जाओ। इस आर्टिकल का प्राइमरी पर्पस क्या है, क्यों लिखा गया है आर्टिकल? ना तो क्रिटिसाइज करने के लिए लिखा है किसी को, ना डायबिटीज़ को कंपेयर करने के लिए लिखा है, ना स्मोकिंग पे फोकस करने के लिए लिखा है। ये लिखा गया है हाईलाइट किया जा सके डायबिटीज़ की एपिडेमिक को और इसके रिस्क फैक्टर्स को, ताकि प्रिवेंटिव मेजर्स को यूज़ कर सकें, है ना। सेकंड आंसर बनेगा डी। कह रहे जी क्या इन्फर किया जा सकता है इस आर्टिकल से भारत में डायबिटीज़ के क्राइसिस को लेकर के, क्या इम्प्लीकेशन, क्या रेफरेंस निकलता है आपके सामने, हिंट निकलती है डायबिटीज़ भारत में कैसी है। डायग्नोस्टिक कवरेज भारत में बहुत कम है, लोगों को पता ही नहीं है शुगर क्या है, क्या लक्षण है, टेस्ट करवाते नहीं है वो, और इसकी वजह से large number of untreated individuals हैं जो ब्लड में शुगर लेके टहल रहे हैं, है ना। तो ये हमारे डायबिटीज़ के लिए इन्फर किया जा सकता है थर्ड में बी को। बाकी सब चीज़ें गलत हैं, ना तो स्मोकिंग अकेला कारण है, ना भारत में डायबिटीज़ ओवर स्टेटेड, ओवर स्टेटेड मतलब इतनी है नहीं जितनी दिखाई जा रही है, ऐसा भी नहीं है, है ना। चाइना जो India से आगे है, गलत बात है, India चाइना से आगे है, डी भी गलत है। चलो बीच में वोकैब के क्वेश्चन है। Out of the question, cut corners, eat away at, prevalence का सिनोनिम और ऑनसेट का एंटोनिम पूछा है आपसे, सिनोनिम नहीं एंटोनिम, ठीक है। ऑनसेट क्या होता है उसका उल्टा आपको यहाँ पे बताना है। लास्ट में दो एरर्स के क्वेश्चंस हैं। पहला क्वेश्चन मिलेगा इस दैट नाम के वर्ड की वजह से और दूसरा मिल सकता है इस द नंबर ऑफ नाम के फ्रेज की वजह से। आराम से ढूंढो दोनों एरर्स। ये बाद वाले पांच क्वेश्चंस आपको फर्स्ट कमेंट में आंसर मिलेगा, वहां से मैच कर लेना है इनके आंसर्स को, ठीक है। चार से लेकर के दस तक, तीन दो पाँच और दो सात। चेक करना फर्स्ट कमेंट से, पिन कमेंट से, आउट ऑफ टेन कितने मार्क्स मिले जरूर से बताना। कल की क्लास में आपसे लेंगे मुलाकात। क्लास कैसी लगी आज की? ऐसे इन्फॉर्मेटिव आर्टिकल्स अगर अच्छे लगते हैं तो अपना फीडबैक दे दिया करो कमेंट सेक्शन में।
आपसे लेंगे मुलाकात कल की क्लास में। जिन बच्चों को कोर्सेज की ज़रूरत है, एक्स्ट्रा क्लासेस की ज़रूरत है, you can take the benefits of the courses. Application को डाउनलोड करें, Yet App को, आपको राइटिंग का, एसएससी का और बैंकिंग का, इनफैक्ट यूपीएससी का भी कोर्स मिल जाएगा। अफोर्डेबल कोर्सेज हैं, मेहनत करना चाहते हैं तो ऐप को डाउनलोड करें, कमेंट सेक्शन में लिंक रखा गया है, you can take the benefits. चलिए, अंटिल then signing out.